हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Gyan Deep YouTube Channel में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग हिंदी व्याकरण के शब्द विचार विषय के विषय में जानकारी जो है प्राप्त करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपने शब्द विचार का Session one, Session two का वीडियो अब तक नहीं देखा होगा तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में Session वन का LINK और Session टू का LINK दिया गया है, आप वहां से इस वीडियो को देख सकते हो, तब आपको Session थ्री अच्छी तरह समझ में आएगा। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारा YouTube channel subscribe नहीं किया है तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए और जो सामने बेल आइकन दिए गए हैं उसे जो है ऑन कर दीजिए, उसे क्लिक कर दीजिए, ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन या अपडेट आपको जो है प्राप्त होता रहे। तो दोस्तों, जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करें, उसे share करें, ताकि आपके दोस्तों को भी घर बैठे इस लेसन का, इस व्याकरण का, शब्द विचार का फायदा जो है प्राप्त होता रहे। और comment करके बताइए कि आपको मेरा वीडियो जो है कैसा लगा। सोचिए मत, सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए और comment कीजिए, ताकि आपको मेरे इस मेरे जो है वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमने अब तक Session वन में हमने हमने ये जाना कि जो है शब्द के चार भेद होते हैं, उत्पत्ति के आधार पर, अर्थ के आधार पर, रचना के आधार पर और व्याकरणिक प्रकार के आधार पर। तो उत्पत्ति के आधार पर इसके पांच भेद थे, जिसको हमने जो है Session वन में जाना, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर शब्द। उसके बाद जो है बनावट या रचना के आधार पर इसके इसके जो है मुख्यतः दो भेद होते हैं, एक रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। इसकी जानकारी जो है हमने Session टू में जो है प्राप्त की है। चलिए जो है Session थ्री की अब जो है हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे इस वीडियो में। Session थ्री में हम इसके तीसरे भेद अर्थ के आधार पर जो है जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। अर्थ के आधार पर शब्दों को दो भागों में विभाजित किया गया है। इसके मुख्यतः दो भेद होते हैं, एक होता है सार्थक शब्द और दूसरा होता है निरर्थक शब्द। चलिए अब इसे इस भेद को एक एक करके हम लोग अब समझते हैं।
चलिए पहला क वन सार्थक शब्द। आपको सामने एक पिक्चर दिखाई दे रहा है, आपको कमेंट करके बताना है ये पिक्चर किस चीज का है। चलिए इस जो है पिक्चर जो है ये है कमल का पिक्चर है। कमल एक शब्द है, राइट। कमल एक शब्द है और ये कमल का अर्थ क्या है? एक फूल। कमल एक शब्द है, लेकिन ये शब्द कैसा है? सार्थक है। ये जो है शब्द का मीनिंग है, इसका मीनिंग क्या है? एक फूल, ठीक है। तो ये क्या है? सार्थक शब्द। जिन शब्दों का जो शब्द अर्थबोधक होते हैं उन्हें सार्थक शब्द कहते हैं। जो शब्द आपको अर्थ दे रहे हैं, अर्थ का बोध करा रहे हैं, ऐसे शब्दों को सार्थक शब्द कहा जाता है। जैसे नदी, पीपल, बच्चा, पहिया आदि इसके जो है कुछ उदाहरण हैं। चलिए अब हम जो है नेक्स्ट भेद की ओर बढ़ते हैं। जो हमारा सेकेंड भेद है वो है निरर्थक शब्द। सामने स्क्रीन में आपको एक शब्द दिखाई दे रहा है, आपको बताना है इस शब्द का अर्थ क्या होता है। मलक शब्द का अर्थ क्या होता है आपको कमेंट करके बताना है। बहुत सही, मलक शब्द का कोई अर्थ नहीं होता है, ये जो है मीनिंगलेस है। क्यों? क्योंकि ये शब्द ये शब्द है, मलक भी एक शब्द है, लेकिन कैसा है? निरर्थक शब्द है। इस शब्द का कोई अर्थ नहीं है, राइट। लेकिन चलिए इसको हम जो है सार्थक शब्द में थोड़ा कन्वर्ट कर देते हैं। सार्थक शब्द में यही मलक को मैंने जो है सही क्रम में लगा दिया, हो गया कमल। जैसे हमने जो है सार्थक का जो है परि उदाहरण देखा था, कमल, इसका मीनिंग है एक फूल, राइट। अगर हम वर्णों के सही क्रम में अगर रखते हैं और उस शब्द का अर्थबोधक जो है अर्थ निकलता है तो समझ जाओ सार्थक शब्द है। अगर वो नहीं निकलता है तो वो निरर्थक शब्द है। चलिए इसकी परिभाषा हम लोग जान लेते हैं। निरर्थक शब्द, जो शब्द अर्थबोधक नहीं होते, इन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता, उन्हें कहा जाता है निरर्थक। जैसे वाणी, खट, राटी आदि। दोस्तों, हमने अपने बोलचाल में, अपने व्यवहार में कई ऐसे सार्थक और निरर्थक शब्दों का प्रयोग करते रहते हैं। मैं कुछ आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे हम बोलते हैं कि क्या आपने खाना वाना खाया कि नहीं खाया, तो हम खाना के साथ वाना शब्द का प्रयोग करते हैं, तो ये वाना क्या है? निरर्थक।
राइट। कोई हमारे घर पर आ जाते हैं, हम पूछते हैं आपने चाय वाय लिया कि नहीं। चाय सार्थक है, वाय क्या है, निरर्थक शब्द है। हम अपने जीवन में, अपने व्यवहार में कई जो है ऐसे शब्दों का प्रयोग करते रहते हैं। कभी-कभी हम दो ऐसे निरर्थक शब्दों का भी प्रयोग कर देते हैं, ठीक है, और वो हमारे किसी न किसी अर्थ से वो संबंधित हो जाता है। चलो एक एग्जाम्पल देके मैं मैं आपको जो है बता देता हूँ। जैसे तुम क्या यहाँ पर अंट शंट काम कर रहे हो। अब यहाँ पर अंट और शंट, न अंट का कुछ मीनिंग है न शंट का कुछ मीनिंग है, लेकिन हमने इसको वाक्य में पिरो दिया है, इसको वाक्य में जो है कर दिया है। अंट शंट का यहाँ पर अर्थ होगा फिजूल का काम, राइट। अंट शंट होता है फिजूल का। तो ऐसे ही बहुत सारे जो शब्द होते हैं सार्थक होते हैं, कुछ निरर्थक होते हैं, मीनिंगलेस होते हैं, लेकिन हम उनको सार्थक के साथ रख कर रख कर उसका एक मीनिंगफुल जो है हम जो है एक बोलचाल व्यवहार में उसका हम प्रयोग कर लेते हैं। चलिए अब आगे जा बढ़ते हैं। हम व्याकरण में सार्थक शब्दों पर ही विचार करते हैं। हम व्याकरण में सिर्फ सार्थक शब्दों पर ही जो है सीखते हैं, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अर्थ की दृष्टि से हम शब्दों को निम्नलिखित भागों में बांट बांटते हैं। तो अर्थ के दृष्टि में इसे जो है कम से कम चार भागों में बांट दिया गया है। पहला एकार्थक, जिस शब्द का सिर्फ एक ही मीनिंग निकले। अनेकार्थक, जिस शब्द का अनेक अर्थ निकले। विलोम शब्द, जिस शब्द का ऑपोजिट हो या फिर इसका जो है विरुद्धार्थी हो। पर्यायवाची, जिन एक शब्द का कई शब्द जो है सेम अर्थ देते हो। जानकारी हम एक एक करके जो है अपने नेक्स्ट वीडियो में इसको अच्छे से इसको हम समझेंगे। अब जो है हम चलेंगे इसके चौथे भेद की तरफ, व्याकरणिक प्रकार के आधार पर। व्याकरणिक प्रकार के आधार पर इसे जो है दो भागों में बांट दिया गया है। पहला विकारी शब्द, दूसरा अविकारी शब्द। चलिए जानते हैं हम एक अविकारी शब्द क्या होता है। जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन, कारक आदि के अनुसार परिवर्तन होते हैं उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। इनके मुख्यतः चार भेद हैं: संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। मैं आपको इन शॉर्ट विकारी जो है शब्दों की जो है जानकारी मैं आपको दिला देता हूँ। जैसे एक वाक्य है, लड़का स्कूल जाता है, ठीक है, लड़की स्कूल जाती है। अब लड़का पुल्लिंग है तो उसके साथ क्रिया जाता है, लड़की स्त्रीलिंग है उसके साथ जाती है। यहाँ पर लड़ पुल्लिंग के अनुसार परिवर्तन हो रहा है और स्त्रीलिंग के अनुसार परिवर्तन हो रहा है। चलिए वचन में ले लेते हैं।
ठीक है, लड़का स्कूल जाता है, लड़के स्कूल जाते हैं। अब यहाँ पर वचन संबंधी जो है परिवर्तन हो रहा है, चेंजेस हो रहे हैं। विकारी शब्द का अर्थ यही होता है जिस जहां पर चेंजेस हो, जहां पर परिवर्तन हो, जहां पर बदलाव हो, उसे जो है विकारी शब्द कहा जाता है। इसमें संज्ञा में जो है बदलाव आते हैं, सर्वनाम के कारण बदलाव आते हैं, विशेषण के कारण बदलाव आते हैं और क्रिया के कारण भी इसमें बदलाव आते हैं। हम इसे एक एक कर करके जो है अपने जो है नेक्स्ट वीडियो में जो है अपने जो है आने वाले वीडियो में इस विषय पे हम चर्चा करेंगे। चलिए जो है अविकारी शब्द, जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन और कारक आदि के अनुसार परिवर्तन नहीं होते उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। इसके जो है मुख्यतः चार भेद होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और लास्ट जो है विस्मयादि बोधक। इसकी भी जानकारी हम जो है आने वाले जो है वीडियो में इसको हम लेंगे, लेकिन हम ये जान लेंगे अविकारी शब्द क्या होता है। अविकारी शब्द वो शब्द होते हैं जिनके कारण वाक्य में कोई बदलाव नहीं आते, राइट। दोबारा समझ लेंगे, अविकारी शब्द वो शब्द होते हैं जिनसे जो है उन शब्दों में कोई बदलाव, वाक्य में उन शब्दों में कोई बदलाव नहीं आते। जैसे सेम हम जो है विकारी शब्द का उदाहरण लेते हैं, लड़का स्कूल जाता है, लड़के सॉरी लड़कियां स्कूल जाती हैं, ठीक है, लड़का स्कूल जाता है, लड़कियां स्कूल जाती हैं। अब यहाँ पर मैं एक शब्द, एक एक्स्ट्रा शब्द इसमें ऐड कर रहा हूँ, लड़का धीरे धीरे स्कूल जाता है, लड़कियां धीरे धीरे स्कूल जाती है। अब यहाँ पर लिंग के अनुसार कोई चेंजेस नहीं हो रहा है और वचन के अनुसार भी धीरे धीरे शब्द में कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। यहाँ पर लड़का है तो भी धीरे धीरे है, यहाँ पर लड़की है तो भी धीरे धीरे है। तो ऐसे कुछ शब्द जो होते हैं क्रिया विशेषण के, संबंध बोधक के, समुच्चय बोधक के और विस्मयादि बोधक के, ये लिंग वचन कारक के अनुसार कोई कोई परिवर्तन नहीं होते, कोई उसमें बदलाव नहीं आता, उसे जो है अविकारी शब्द कहा जाता है। तो चलिए अब तक हमने जो है तीनों सेशन में क्या क्या जाना है उसकी कुछ मुख्य बातें देख लेते हैं। हमने जो है शब्द की परिभाषा जानी, दो या दो से अधिक शब्दों से बने सार्थक ध्वनि को हम जो है समूह को शब्द कहते हैं। उसके बाद हमने जो है व्याकरणिक प्रकार के दो भेद देखे, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। हमने जो है पद के बारे में जानकारी लिया, वाक्य में प्रयुक्त होने वाले शब्द को हम पद कहते हैं। उसके बाद जो है उत्पत्ति के आधार पर हम पांच भेद के विषय में जानकारी प्राप्त किया। इसके पांच भेद हैं तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर शब्द। बनावट के आधार पर इसके जो तीन भेद माने गए हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़।
अर्थ के आधार पर इसके जो है दो भेद हैं, सार्थक और निरर्थक। आशा करता हूं कि आपको जो है तीन आसानी से आपको जो समझ में आ गए होंगे। चलिए कुछ अभ्यास प्रश्न हमारे जो इसमें होते हैं तो कुछ अभ्यास प्रश्न हम लोग जो है कर लेते हैं। अब यहाँ पर आपको जो है सही और गलत आपको जो है बताने हैं कि पहले क्वेश्चन के आंसर सही हैं या गलत हैं। शब्द के तीन भेद होते हैं, सही या गलत। ये जो है गलत है। शब्द के चार भेद होते हैं। विदेशी भाषा से आए शब्दों को देशज शब्द कहते हैं, ये भी गलत है, उसे हम विदेशी शब्द कहते हैं। रचना के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं, ये सही है, रचना के आधार पर इसके तीन भेद ही होते हैं। जिन शब्दों का कोई अर्थ शब्दों का कोई अर्थ होता है उसे निरर्थक शब्द कहते हैं, ये भी जो है गलत है, उसे हम सार्थक शब्द कहते हैं। अविकारी शब्दों में काल, वचन, लिंग, कारक के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता है, ये भी जो है सही है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। संस्कृत से हिंदी प्रयुक्त होने वाले शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं, ये गलत है, उसे हम जो है तद्भव शब्द कहते हैं। ठीक है, चलिए जो है यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर तरफ जो है क्वेश्चन में कुछ जो है आपको तीन जो है आंसर दिया गया, उसमें जो सही आंसर है उसमें जो है आपको राइट के निशान लगाने हैं। संज्ञा, विशेषण तथा क्रिया तथा डैश विकारी शब्द हैं, तो सर्वनाम, सर्वनाम जो है अविकारी सॉरी विकारी शब्द है। जिन शब्दों में परिवर्तन नहीं होता उन्हें डैश शब्द कहा जाता है, उन्हें जो है उन्हें जो है अविकारी शब्द कहा जाता है। देशी बोलियों से हिंदी में आए शब्द डैश कहलाते हैं, क्या कहलाते जाते हैं? उसे देशी शब्द कहलाते हैं। एक से अधिक अर्थ वाले शब्दों को डैश शब्द कहते हैं, उसे अनेकार्थी शब्द कहते हैं। संस्कृत भाषा से ज्यों के त्यों हिंदी प्रयुक्त होने शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। जो लिंग, वचन, काल के अनुसार बदलते हैं उन्हें डैश कहते हैं, उन्हें जो है विकारी शब्द कहते हैं। ओके, तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। आपको कुछ जो है अभ्यास के द्वारा जो है आपको परिचय मिल गया होगा कि किस प्रकार के जो है आपके प्रश्नोत्तर में प्रश्न पूछे जाते हैं और किस तरह आपको उसके आंसर दे दे देते हैं। तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। और अब तक आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें, comment करें कि आपको जो है नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ का चाहिए, और ताकि मैं जो है उस कमेंट के अनुसार नए वीडियो नई वीडियो पर जो है नए जो है उस विषय पर जो है मैं वीडियो बना सकूं। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you everyone.